Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, एनटीए ने नीट की आंसर की, OMR सीट और रिकॉर्डेड response sheet जारी कर दी है। आपको इसमें OMR सीट से रिकॉर्डेड response sheet tally कर लेनी है, ये बहुत ही जरूरी है। यानी कि आपकी OMR सीट से एनटीए ने कौन सा आंसर डिडक्ट किया है, कौन सा आंसर रिकॉर्ड किया है, ये आप एक बार चेक कर लें। मैं इसको चेक करने का पूरा प्रोसेस बताऊंगा। ये चैलेंज करने की last date six of June 23 रात ग्यारह बज के पचास मिनट तक है। एक क्वेश्चन को चैलेंज करने का जो fees है वो टू हंड्रेड रुपीज रखी गई है। ये पर क्वेश्चन है, आप कितने भी क्वेश्चन चैलेंज कर सकते हैं, आंसर की के भी कितने भी क्वेश्चन चैलेंज कर सकते हैं और OMR के भी कितने भी क्वेश्चन चैलेंज कर सकते हैं। आपको जो मेन है वो ये है कि अपने OMR सीट से आप एक बार response sheet जरूर tally कर लें। ये tally करने से आपको ये फायदा होगा, आपको एक कॉन्फिडेंस हो जाएगा कि जो मैंने OMR में आंसर दिया है एनटीए ने वही आंसर रिकॉर्ड किया है। तो सबसे पहले हम आंसर की के बारे में बात कर लेते हैं कि जो एनटीए ने आंसर की जारी की है उसमें कौन से क्वेश्चन को इसमें ऑब्जेक्शन लगाया जाए, कौन से क्वेश्चन को चैलेंज किया जाए। तो एक बार हम आंसर की देख लेते हैं, कैसे चेक करेंगे आंसर की और कैसे चेक करेंगे OMR सीट और कैसे tally करेंगे OMR और response sheet. तो सबसे पहले हम नीट की वेबसाइट पर लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने का प्रोसेस सिंपली सी है, आप पासवर्ड से भी लॉगिन कर सकते हैं एप्लीकेशन नंबर फिल करके, या फिर डेट ऑफ बर्थ से भी लॉगिन कर सकते हैं एप्लीकेशन नंबर फिल करने के बाद। जैसे ही लॉगिन करेंगे इस प्रकार का आपके पास में इंटरफेस दिखाई देगा। इसमें सबसे ऊपर डाउनलोड कंफर्मेशन पेज है और इसके बाद में चैलेंज आंसर की और व्यू का ऑप्शन है और व्यू OMR और चैलेंज का ऑप्शन है इसमें OMR का। तो सबसे पहले हम आंसर की के बारे में बात कर लेते हैं कि किस प्रकार से चैलेंज करें, कौन से क्वेश्चन को चैलेंज करें। तो जो एनटीए ने आंसर की जारी की है, जैसे ही आप व्यू ओब्लिक चैलेंज पर क्लिक करेंगे इस प्रकार का ऑप्शन आपके सामने दिखाई देगा। इसमें एक तरफ क्वेश्चन आईडी होगा और दूसरी तरफ करेक्ट ऑप्शन होगा इसमें। इसके बाद आप जिसमें जिस भी क्वेश्चन में चैलेंज करना चाहते हैं जिस क्वेश्चन को, उस पर आप टिक कर सकते हैं यहां पर। तो जिस क्वेश्चन का आंसर आपको लग रहा है कि एनटीए ने सही नहीं दिया है और आपकी तरफ से ये होना चाहिए, तो उसको आप जस्टिफाई करके उसको चैलेंज कर सकते हैं। तो सेव your claim पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर जैसे ही सेव क्लेम पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर जस्टिफिकेशन के लिए फाइल अपलोड कर देंगे। जो मैंने जस्टिफिकेशन बताया इस प्रकार का किसी भी क्वेश्चन के लिए आप करना चाहिए अपनी तरफ से लिख के, उसमें एनसीईआरटी का रेफरेंस भी दे सकते हैं और अपनी तरफ से सॉल्यूशन लिख के भी एक दे सकते हैं आप। और अगर आपके पास कंप्यूटर में ये फाइल नहीं बना पा रहे हैं तो एक व्हाइट पेज पर आप ये सारा जस्टिफिकेशन लिख के आप इसको एक जेपीजी फ़ाइल में सेव करके फिर भी इसको अपलोड कर सकते हैं आप मोबाइल से स्कैन करके व्हाइट पेज पर लिख करके। तो save your claim and pay fees पर क्लिक करेंगे और इसकी जो fees है वो टू हंड्रेड रुपीज़ है। आपने एक क्वेश्चन अगर क्लेम किया है तो अगर आप दो तीन क्वेश्चन क्लेम करेंगे तो उसके according one question two hundred rupees के अकॉर्डिंग ये fees आपकी यहाँ शो हो जाएगी और आप यहाँ ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं। अब आपने OMR और इसको टेली कैसे करना है, OMR और response sheet को टेली कैसे करना है, और ये टेली करना भी बहुत ही ज़रूरी है। तो इसके लिए आपने व्यू ओब्लिक चैलेंज OMR पर क्लिक करना है तो आपकी यहाँ पर OMR seat शो हो जाएगी। आप इसका प्रिंट भी ले सकते हैं। और OMR seat शो होने के बाद नीचे लिखा है click here to view and challenge record OMR, recorded OMR, यानी कि कौन से रिस्पॉन्स रिकॉर्ड किए हैं एनटीए ने आपके। जैसे कि फ़र्स्ट क्वेश्चन का कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया आपने, second का कोई नहीं, थर्ड क्वेश्चन का आपने टू आंसर दिया है, फोर्थ क्वेश्चन का फोर आंसर दिया है, तो ये आपके रिकॉर्डेड रिस्पॉन्स हैं, यानी कि आपकी OMR से एनटीए ने ये रिस्पॉन्स कैप्चर किए हैं। तो आप इनको टेली कर लें एक बार। टेली कैसे करना है, ये रिस्पॉन्स आपको मिल जाएँगे एनटीए की वेबसाइट पर और इसके बाद में ये आंसर seat मिल जाएगी। ये दोनों अभी मैंने आपको बताया है कि कैसे आपने OMR seat डिस्प्ले करनी है और कैसे ये रिकॉर्ड रिस्पॉन्स डिस्प्ले करने हैं। तो आप यहाँ से अभी चेक कर लें। जैसे आपके रिकॉर्ड में फर्स्ट में कोई आंसर रिकॉर्ड नहीं हुआ है तो आपने OMR में भी फर्स्ट में कोई आंसर नहीं दिया है यहाँ पर, तो यहाँ पर कोई रिकॉर्ड नहीं हुआ है। यहाँ पर आपने कोई आंसर नहीं दिया है फर्स्ट क्वेश्चन का, यहाँ पर कोई आंसर नहीं दिया है, तो यहाँ पर भी कोई आंसर, कोई रिस्पॉन्स रिकॉर्ड नहीं हुआ है। second नंबर पर भी कुछ भी नहीं दिया है तो second नंबर पर भी यहाँ कोई रिस्पॉन्स रिकॉर्ड नहीं हुआ है। थर्ड नंबर पर आपने टू दिया है, यहाँ थर्ड नंबर पर टू दिया है तो थर्ड नंबर पर टू कैप्चर हो गया, ये बिल्कुल करेक्ट है, ये भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है, ये भी रिस्पॉन्स करेक्ट है। और नेक्स्ट में फोर्थ आंसर दिया है फोर नंबर पर यहाँ पर आपने, तो यहाँ पर भी फोर कैप्चर किया है एनटीए द्वारा। तो इस प्रकार से पूरे आप 200 क्वेश्चन चेक कर लें, पूरे 200 क्वेश्चन चेक कर लें, रिस्पॉन्स रिकॉर्डेड रिस्पॉन्स से चेक कर लें आपकी OMR के अकॉर्डिंग, आपकी OMR के अकॉर्डिंग। अगर कहीं मिस्टेक्स है, कोई भी मिस्टेक है, तो आप उसको क्लेम कर सकते हैं, उसको चैलेंज कर सकते हैं। जैसे कि मान लो एग्जांपल के तौर पर ये आपकी OMR seat है, इसमें क्वेश्चन नंबर 60 पर एक छोटा सा यहाँ ये हो गया है, यहाँ आपने बड़ा सही किया है। यहाँ आपको, यहाँ पर जब ये रिकॉर्डेड रिस्पॉन्स में क्या होगा, यहाँ पर स्टार लिखा हुआ मिलेगा आपको। आप चाहते हैं कि आपका जो रिकॉर्डेड रिस्पॉन्स में आपका ये फोर ही आए, ये एनटीए इसको 62 नंबर पर इसको करेक्ट नहीं माने। हालाँकि ये ज़्यादा हो गया तो ये एनटीए इस पे स्टार ही मानेगा क्योंकि काफ़ी बड़ा हो गया। अगर ये छोटा सा होता, किसी किसी स्टूडेंट के बिल्कुल ही एक पॉइंट जैसा रहता है, फिर भी एनटीए उसको कैप्चर कर लेता है और स्टूडेंट नहीं चाहता है कि ये नहीं होना चाहिए, तो इसके लिए क्लेम कर सकते हैं आप। क्लेम करने का प्रोसीजर वही है, उस क्वेश्चन पर आप टिक कर दें कि ये फोर ऑप्शन ही यहाँ लिया जाना चाहिए। सेव your claim पर क्लिक करेंगे और इसके बाद फ़ाइल अपलोड कर देंगे जस्टिफिकेशन लिख के। अगर नहीं भी अपलोड करते हैं तो भी कोई बात नहीं है, नहीं तो आप यहाँ पर OMR seat अपलोड कर दें यहाँ रेफरेंस के लिए, जो आपने यहाँ पर OMR डाउनलोड की है वो यहाँ पर आप अटैच कर दें फ़ाइल और फिर सेव your claim पर क्लिक करके fees पेड कर दें। Fees पेड करने के बाद में आपका ये जो Challenge है ये एक्सेप्ट हो जाएगा और जब एक्सेप्ट हो जाएगा तो उसके बाद में आगे एनटीए द्वारा रिव्यू किया जाएगा। रिव्यू किया जाएगा तो अगर वो मान लिया जाएगा कि आप सही हैं तो आपको मार्क्स दे दिए जाएँगे। अब इसको आपने प्रिंट ले लेना है इन तीनों को, आंसर की को भी आप प्रिंट कर लें, OMR को भी प्रिंट कर लें, रिकॉर्ड रिस्पॉन्स को भी प्रिंट कर लें। आपके पास अगर प्रिंट की सुविधा नहीं है तो आप इसको मोबाइल या फिर कंप्यूटर लैपटॉप में सेव करके रख सकते हैं। सेव करने के लिए सिंपली सी आपने अगर जिसको भी ओपन कर रखा है, जिस पेज को, मान लो इस पेज को हमने ओपन कर रखा है यहाँ पर, तो इस पर राइट क्लिक करेंगे तो राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक सेव एज का ऑप्शन आएगा और सेव एज का ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपसे लोकेशन पूछी जाएगी कि आप इस फ़ाइल को कहाँ सेव करना चाहते हैं, तो वहाँ पर इसको सेव कर सकते हैं। तो ये था पूरी जानकारी, आंसर sheet कैसे Challenge करना है इसका मैंने प्रोसेस बता दिया है। रिकॉर्ड रिस्पॉन्स और OMR को कैसे tally करना है। रिकॉर्ड रिस्पॉन्स का मतलब होता है कि आपने जो OMR में आंसर दिया है वो एनटीए ने कौन सा कैप्चर किया है, वो आपने tally करना है। tally कैसे करना है इसके बारे में बता दिया है और आंसर Challenge कैसे करना है। तो लिमिटेड टाइम है, छह तारीख को रात ग्यारह बज के पचास मिनट तक आप इसको Challenge कर सकते हैं आंसर की और OMR. आपको एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन ये बता दूँ कि अगर आप Counselling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, इसको आप हमारी वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे, आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। अब इसमें जो फैसिलिटी है वो चॉइस लिस्ट दी गई है, इसमें कट ऑफ दी गई है चार साल की, category wise, college wise, state की बुक में सारी फैसिलिटी अवेलेबल हैं। इसमें क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए आपको, इसमें प्रोसेस क्या है हर एक स्टेट का, ayush और वेटनरी की बुक भी अवेलेबल है और state quota की बुक में private कॉलेजेस के बारे में जो ओपन स्टेट की कॉलेजें हैं उनके बारे में भी जानकारी दी गई। तो मैं सोचता हूं ये बुक आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी। जैसे ही नीट रिलेटेड कोई अपडेट मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूँगा। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक मैं Harsahay चोपड़ा आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।